16 सितंबर का कुंभ राशिफल होगा जबरदस्त लाभ। ग्रह नक्षत्रों की चाल समय के अनुसार लगातार बदलती रहती है, जिसकी वजह से मनुष्य का जीवन भी प्रभावित होता है। यदि ग्रहों की स्थिति व्यक्ति की राशि में ठीक है तो इसकी वजह से व्यक्ति का शुभ समय आरंभ होता है, परंतु ग्रहों की स्थिति ठीक न होने के कारण कठिन समय से गुजरना पड़ता है। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह निरंतर चलता रहता है। इस संसार में हर किसी व्यक्ति को अपने जीवन काल में सुख दुख का सामना करना पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के जीवन में जो भी परेशानियां आती हैं, इसके पीछे ग्रहों की चाल मुख्य जिम्मेदार मानी गई है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको 16 सितंबर की कुंभ राशिफल बताने वाले हैं। इस दिन कुंभ राशि वालों को जबरदस्त लाभ होने वाला है। आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। आप सामाजिक कार्यों में हिस्सा ले सकते हैं। ऑफिस में आपको कोई नया काम भी मिल सकता है, जिसमें आप अपनी मेहनत से सफल भी हो सकते हैं। परिवार से जुड़े किसी काम के लिए थोड़ी भागदौड़ करनी पड़ सकती है। स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव भी बना रहेगा। कोर्ट संबंधित किसी काम के लिए आपको अपने सीनियर्स की मदद लेनी पड़ सकती है। आप किसी दोस्त के घर जा सकते हैं। धन संपत्ति के मामलों में आपको सतर्क रहना चाहिए। माता का स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। दोस्तों, ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि का सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आप अपने मन में संतोष का भाव रखें। परिस्थितियों के कारण कुछ परेशान होना पड़ सकता है। दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। अधिक प्रयासों के बाद भी जो चीजें आपको नहीं मिली है उसका आप अफसोस ना करें। यदि कार्यक्षेत्र और ऑफिस में आपके सामने कुछ मुश्किलें आती हैं तो आप पूरे उत्साह से उसे सुलझाने में लग सकते हैं। प्रेम के संबंध में दिन आपके लिए अच्छे फल देने वाला है। आप अपने खर्चों को लेकर कुछ परेशान हो सकते हैं। अपने सहकर्मियों से आपको पूर्ण सहयोग भी मिलेगा। दोस्तों, अगर हम कुंभ राशि की कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो जमीन जायदाद से जुड़े हुए मामलों के लिए समय मिला-जुला रहेगा। काम के सिलसिले में आप अधिक मेहनत करेंगे, जिसका भविष्य में अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। गृहस्थ जीवन थोड़ा तनावपूर्ण रहेगा। आप अपने परिवार के सभी लोगों को महत्व दीजिए। पारिवारिक तालमेल बनाए रखने की आवश्यकता है। नकारात्मक विचारों की वजह से आप काफी चिंतित रहेंगे। अगर हम कुंभ राशि की धन राशिफल की बात करें तो जीवन में आगे बढ़ने के लिए मेहनत के साथ-साथ कौशल प्रशिक्षण या ज्ञान अर्जित करते रहना बेहद जरूरी है। व्यस्तता चिंता का कारण बन सकती है। इससे बचने के लिए अपने और अपने शौक के लिए समय निकालें।
मुकदमेबाजी और विवादों से दूर रहें। प्रतिष्ठा की हानि की भी संभावना है। अपनी मानसिक शक्ति और संसाधनों का सही उपयोग करके आप धन और भौतिक सुरक्षा के मामले में समृद्ध हो सकते हैं। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो आपकी अपनी संस्था है और आप कोई छोटा मोटा व्यवसाय करते हैं तो आपको अपने कर्मचारियों को लेकर परेशानी हो सकती है। ये उनके बीच का झगड़ा हो सकता है या फिर किसी को फिर से नौकरी पर रखने का मुद्दा। आप पर इस समस्या का प्रभाव पड़ सकता है। अगर हम कुंभ राशि की लव लाइफ के बारे में बात करें तो उदास या अकेलापन महसूस कर रहे हैं तो उस व्यक्ति से बात करें जो आपके जीवन में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। उसकी चुलबुली बातें आपको सब कुछ भुला देगी। अच्छे प्रदर्शन के लिए लगातार प्रयास और मेहनत करना जारी रखें। आपका भाग्यशाली दिन है, इसलिए अपने इस दिन से कुछ फुर्सत के पल निकालें। अगर हम कुंभ राशि के स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो शराब से दूर रहे, यह आपकी सेहत खराब कर सकती है। अपने खान पान पर ध्यान दें ताकि आप बीमार ना पड़े। नॉन अल्कोहलिक पेय ही ले। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, भक्तों को सोमवार के दिन जरूर करने चाहिए यह काम। मिलेगी शिव कृपा, जीवन के कष्ट भी होंगे दूर। सोमवार के दिन देवों के देव महादेव की पूजा अर्चना की जाती है। सोमवार भगवान शिव जी का दिन माना गया है। इसके अलावा इस दिन चंद्र ग्रह से जुड़े हुए कुछ उपाय किए जाए तो इससे शुभ फल की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार देखा जाए तो भगवान शिव जी की अगर थोड़ी भक्ति की जाए तो इससे ही महादेव प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरे करते हैं। अगर आप भगवान शिव जी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए सोमवार का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। सोमवार के दिन शिव जी की पूजा और आराधना के साथ ही चंद्र ग्रह से जुड़े हुए कुछ उपाय करेंगे तो इससे आपको अपने जीवन में शुभ नतीजे देखने को मिलेंगे। तो चलिए जानते हैं सोमवार के दिन किन विशेष उपायों से हम शिव जी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले है, सोमवार के दिन शिव जी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है और शिव जी का जलाभिषेक किया जाता है। अगर आप शिव जी का जलाभिषेक कर रहे हैं तो आपको इसके दौरान कुछ तिल मिलाकर 11 बेलपत्र साथ में अर्पित करना होगा। इससे आपको विशेष लाभ प्राप्त होता है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार देखा जाए तो शिवलिंग पर हमेशा मिश्री अर्पित करने के पश्चात ही जल अर्पित करना होगा। अगर आप इस प्रकार से पूजा करेंगे तो इससे आपको अपनी पूजा का फल अवश्य मिलेगा।
ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में चंद्र ग्रह की स्थिति कमजोर है तो इसकी वजह से जीवन में बहुत सी परेशानियां आने लगती है। अगर आप चाहते हैं कि चंद्र ग्रह के अनुकूल प्रभाव प्राप्त हो तो इसके लिए आप सोमवार के दिन सभी प्रकार के सफेद खाद्य पदार्थ जैसे कि दूध, दूध से बनी हुई चीजें, चावल, सफेद तिल, मिश्री, बर्फी जैसी मिठाइयों का सेवन कीजिए। अगर हम पौराणिक मान्यताओं के अनुसार देखें तो सोमवार के दिन यदि आप सफेद गाय को रोटी और गुड़ खिलाते हैं तो इससे जीवन के सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। शास्त्रों पुराणों में गाय माता को बहुत ही महत्वपूर्ण बताया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिस स्थान पर गाय माता बैठती हैं वह स्थान पवित्र हो जाता है। हिंदू धर्म में भी गाय माता को पूजनीय माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति को धन प्राप्ति की लालसा है तो इसके लिए सोमवार के दिन आप मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर खिलाएं। इस उपाय को करने से शीघ्र ही धन की प्राप्ति होने की संभावना बनी रहती है। इसके अलावा अगर आप यह उपाय करते हैं तो इससे भगवान शिव जी की कृपा के साथ साथ चंद्र ग्रह का पूरा प्रभाव भी खत्म हो जाता है। शास्त्रों में दान पुण्य को बहुत ही महत्वपूर्ण बताया जाता है। यदि आप सोमवार के दिन सफेद चीजें जैसे कि दूध, दही, सफेद कपड़ा, चीनी आदि का दान करते हैं तो इससे लाभ अवश्य प्राप्त होता है। आप चाहे तो इस दिन खीर बनाकर निर्धन लोगों को खिला सकते हैं। उपरोक्त आपको सोमवार की कुछ विशेष उपायों के बारे में जानकारी बताई गई है। अगर आप सोमवार के दिन यह साधारण से काम कर लेते हैं तो इससे आपके ऊपर भगवान शिव जी की कृपा बनी रहती है और चंद्र ग्रहण भी शांत रहता है। शास्त्रों में बताए गए यह उपाय आपके जीवन की सभी परेशानियों को दूर कर देती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।